हलो एफ्रिवान वेलकम टू करेको यह सोफुली तुर सारे वदिया होगे ते बहुत अच्छे त्रिक्के देन आल अपने एक्जाम दी प्रेपरेशन कर रहे होगे सो चिवें तो उनों पता है कि आपा पालटी दीग सिर्सनु स्टार्ट किता हुए आची दे विछ आपा इपरेंड इपरेंड इंची क्यूँ फॉर्म दे विछ ग्वेशन से नों डिसकर्स कर दियां दखाया जंदा है दस्या जंदा है कि किस सिरिके दिन आल एक्जामिनर कि तो क्वेशन प्रिक कार सकते हैं तो आज अपना फॉर्टीन लेक्चर है पॉलटी दी सीरीज था जिदे विच आपा दिफरेंट-दिफरेंट एंजी किस नो डिसकस करांगे एस विल एस हुस एंजी किस से पूरी डिटेल नो अदिशनल पॉइंट्स नो लिखिया जाएगा एंट अग्धा अम जस्ते एंग के वीडियो नो त्या आनल देखना है अगर वीडियो वदिया लगते है तो लाइक एंड शेर जरूर करना है अपने रिव्यूस कमेंट बॉक्स से विच जरूर देना है सो लेस्स स्टार्ट आप आच दे सीरीस नूँ फर्स्ट क्वेशन देन आल स्टार्ट कर देया हम फर्स्ट क्वेशन किया जी सादा विच वन अफ दो फॉलिंग इस नॉट अफ फीचर आफ इंडियन कॉंस्टिटूशन पुच्छे घया है कि नीचे रित्यां दे विचो केड़ा जो इंडियन कॉंस्टिटूशन दा फेचर नहीं है सबनु पत है कि इंडियन कॉंस्टिटूशन साड़ किनना ठाइम बनननू लगया सी दो साल ग्यारा मिनेट थारा दिन साड़े Constitution साड़े सविधान नू बननू लगया सी, सड़े सविधान एक रिटन ते lengthiest किया है, सड़े सविधान है, इंडिया दा सविधान एक रिटन एंड लेंधियस पार्ट जो है, सविधान है, Constitution है, इंडिया दा, इस तो इलावा जो सड constitution और लिखया किस दो आरा गया इक constitute assembly दर लिखया गया i ac व ऐ constitute assembly किस दी अंडर बनी सी कबिनेट missन प्ला答 टे अंडर बनी जो cabinet mission plan 1946 से विच इंडिया दे विच आया सी त्यन AH cinco अनौव काबिनेट mission plan दे वीच केडे केडे शानी तुसी comment box से दस्थो गया पैतिक लॉरेंस या लेक्जेंडर सी ते स्टेफ़र्ड क्रेप्ट सी उनना दे अंडर एक कंसिटीट असेंबली बनी ते उस कंस्टिटीट असेंबली दे द्वारा ए सविधान लिख्या गया एक्जाम पॉइंट ओफ यूनल के एक्जाम जो सड़ा सविधान है उसनों जदो सड़ा सविधान लागू कीता गया उस समय 395 उस दे विच आर्टिकल सन बाई पार्ट सन ते अठकी सन शिड्यूल सी एट प्रेजिन कल करिये तह 465 प्लस सड़े आर्टिकल हो चुके ने 25 सड़े पार्ट ने एंड बारा बारा शिड्यूल ने सड़े किया है कि सड़े सविधान ने सड़े स्टेट ते सेंटर दे विच्छ पावर्स नो डिवाइड किता हुए है एक ही है फेडरल स्ट्रक्चर साड़ा किया है बेसिक बेसिक स्ट्रक्चर है सड़े सविधान दा किया है बेसिक स्ट्रक्चर नेक्स्ट है इंडिपेंडेंडे ते युडिश्री ओ बॉडिए जो देखेगी के जेरे लोब नाये के ने उस सही ने, सही थे के नल इंप्लिमेंट हो रहे है ने के ने सो जुद्धीश्री की है एक independence एक body है साधी country देविचे वी बिल्कुल सही है Parliamentary form of government बिल्कुल सही सब नुँ पता है कि सढड़ा सवीधान है कि कहनता है कि इंडिया दे विच पारलीमेंटरी form of government होगी yol disparities form of government इंडिया दे विच बारलीमेंट form of government होगी बिल्कुल सही सबस्तिज़न की होएगी सिंगल सिकंगल सिंगल सिटिजन्शिप होएगी आढप्ट किती है तुस्ती में लोग दा सकती हो कि जूर्शिप डाई शिटिजन्शिप तो किते देखना मिल दिया dual citizenship USA दे विच दिखन नू मिल दिया है जिथे state दी लग citizenship मिल दिया है ती center दी अलग तो citizenship दिती जन दिया है but saadhi country दे विच सिंगल citizenship है so option D is a right answer dual citizenship is not a part of our constitution second गल रहसा दिया है कि जो citizenship है उसी कल किस article दे अंडर किती गई है सबनू पता होएगा कि citizenship दी गल पाट से किन article फंच तू 11 तक कीती गई है article 11 की कहनदा है कि parliament court power अगे इन फर्दर अगर किसे तुरीके दी citizenship लेके ओनी है ओधे laws articles से विच कुछ modification करनी है तो किस article दे अंडर है जी article 11 दे अंडर parliament call की दिती हुई है power फोड़ असी न पांच तू 11 अर्टिकल दे according citizenship ने दिती जांदी साधी आजकल लाग हुए है जी citizenship act 1955 citizenship act 1955 दे according की दिती जांदी है citizenship दिती जांदी है किनने तरिक्के दे न फाइव टाइपस दे ना तो उसी मिन्हों comment box दे दस्तो होगे कि केडी केडी हो पंच टाइपस ने जिससे अकॉर्डिंग citizenship साधी country दे जिती जांदी है तो अपन नेक्स्ट क्वेशन दे मूव कर दे हैं जी नेक्स्ट क्वेशन आती सीरीस अब अकॉर्डिंग तो सीटिजन्शिप एक्ट नाइंटी फिफ्टी फाइव बाइव विच आप दे फॉलिंग वेश कैन परसन लोज सीटिजन्शिप इन इंडिया ने को पिछले दे विच मैं तो उन्हों दास्ता कि सीटिजन्शिप दी गल कि ना आर्टिकल से विच किती ग बॉलिया ना इंडर इंडर तो पिछली वीडियो से विच तुसी जाए कि नहों ना निया क्या हिई ना 여vous sabemos À इनकॉर्परेशन इन अधर हुआ 6000 से झांटि Sw gesam पीछ साच सिलिया वीडियो से विच में पूरे ट्रीक्रिक अनॉर्च कितो हुए बाइब कर बाइ रिजिस्ट्रेशन बाइ नेच्रेलिज़ नेच्रालिज़ज़िशन जा इन कॉर्परेशन दा मतलब किया, मीनिंग किया है. सो अजी की यूज़ कर दे है, सिटिजन्शिप एक्ट नी नाग रिखता है, वो खोई किमें जा सक दिये, सबनू पता होना चाहिए है कि तिन त्रीके नल, केड़ी-केड़ी, by renunciation, by termination and by deprivation, तिन त्रीके ने, by renunciation ना मतलब की है, कि अगर तुसी फॉरं दे विछ जाके अपनी लेलाने ओ, citizenship ता तो अड़ी जड़ी citizenship है, तुसी एदर ले की कार देने हो, चट देने हो, voluntarily, इंडिया दे इस citizenship ते फॉरं दी citizenship लेलाने हो, तो वो केड़ी by renunciation हो गया, अगर तुसी उद्दर citizenship लेलाने हो, बट इदर तुसी मेंट है, आटोमेटिकली तो अडिये citizenship नो राद कार देगी, that means कि terminate कार देगी, deprivation दा मतलब कि जो इंडिया न अलगदारी करके जावे, ठीक है, कोई ऐसा केस हो हुए उससे, according जो इंडिया दे वल्लो किया है, citizen ना रहे, तो उसनों कितना जाना है, by deprivate, so ace question दा अंसर एग नेक्स्ट क्वेशन है जी अदे सीरी सा, कि दे विच आफ दे पॉलिंग रिट्स लिट्रली मीन्स वी कमान, दे लास्ट वीजियो दे विच भी डिसकस किता सी, रिट्स बारे, ते मैं तो नो लखाया सी के केडी विट्ट दा की मतलब हुंदा है, firstly, रिट क्यों लागू कि इस से द्वारा किती है, रिट्स दो कॉट्स सप्रीम कोट्ट थे हाई कोट्ट दे द्वारा जारी किती है जान दियाphen्य कोट अंडर अार्टिकल 32 कर दी है, हाई कोट अन्डर अयցट्र अठीकल 226 कर दी है सुप्रिम कोट इन केस वफनदामेंटर राइट वाइलेशन द मेंडेमस, सर्शरी, प्रोहिबीशन, एंड फिफ्थ वान ने साधी क्यूब रंटो, सेम ही रिट जारी किती है जानी है हाई कोट्स दे द्वारा, फुन पुछिया गया है कि किस रिट दा मतलब है वी कमांड, सब तो पहला पता होना चाहिए है कि हैबिस कॉर्पस दा मतलब क किये टू हावा बॉडी, जो साधी सेक्यॉरिटी लेंदी है, साधी जाबदीर उसे क्यार कार दिये जी ओए साधी हैबिस कॉर्पस, मेंडेमस दा किये वी कमांड कि असी उपर बैठे हैं, पबलिक आफिसर्स ने अपना जोड़ा काम है और अच्छे तरीके ना परफॉर् हो सकते हैं, गलत पैसना सुना सकते हैं किसे केस दे होतें, तो ओधे लेंदी प्रोहिबिशन रिट जारी किती जाएगी। last one is cube rento, cube rento दा मतलब किया है कि by what authority छीखे जी इस दा मतलब किया है by what authority, कि किस authority दे नाल तुसी अपना जो office है उसनों hold किता हुए है, so हार एक रिट दा मतलब तो अनूं पता होना चाहिए है, रिट क्यों लागू किती जान दिया है, किस article दे अंडर, किस court दे द्वारा जारी किती जान दिया, most important चीज है, ठीक है जी, article 32 किस दे अंडर आंदा है, एं अंदा है जी, सरे fundamental rights दे अंडर, fundamental rights दी जो guarantee ओ कौन लेंदा है, supreme court, supreme court is a guardian of fundamental rights, तो एस question दा answer की होएगा, सब दा answer आ चुक्या होएगा, option B, mandamus, writ da मतलब किया है, we command, सब्दे में लिख दिते ने, एक अगर तुसी पढ़ लेना, एक्जाम तो पहला चाहन देविच, next question है जी, which one of the falling is not included in the union list of the constitution, can they नीचे दिते हैं देविचो केड़ा पार्ट है, जेड़ा union list देविचे इंक्लिवड नहीं होया होया, सब तो पहले question देविच आप अगल किती सी, federal structure दी, के साढ़े country देवि इविच पावर्स नू बंडिया होया, अगर center दे state देविच पावर्स नू अपब बंडिया होया है, किदे किदे center and state, एची तो नो किथे देखनों मिलेगी, किस schedule देखनों मिलेगी, एची तो नो नो बिदेखनों मिलेगी, schedule 7th of the constitution, जिस्ते जो गल करते, federalism of country दी, federalism दे इंदीए दे विच सेवने दिटरेफल लीस्ट रखिया गई है तीनने सब्देरी केडी में रहजेजव। हमेल लिस्ट टीओ सब्जयक्टम निलोबाद किते की बना सकती है. concurrent list, o list है, जिस ते उते center, state, दोन्नों ही law बना सकती है, बट अगर दोना दे विछ conflict चले, तब preference के नो, the priority, the decision नो दिती जान दिया, union दे decision, next is state list, state list है, state list होना subject दे नो रख्या जान दा है, जिनना दे उते राज सरकार, state government की बना दिया, law बना दिया, खोड पुछया गया है कि नेचे दितिया देविच्छो केड़ा सब्जेक्त है जो उनियोन लिस्ट दे कोल नहीं है देक़ोड डिफेंस उनियोन लिस्ट है, सेंटर दा कुंसेप्ट है, ठीक है, नेक्स डेस ऑडे फॉरन अफियर्स एवी सेंटर पार्ट आफ यूनियन लिस्ट ते तुसी दस्त होगे कि ए किस लिस्ट दा पार्ट है स्टेट जा फिर कॉंकेंट लेस्ट तुसी कॉमेंट बॉक्स से विच दस्त होगे कॉंक gefिंट लेस्ट अ कि दो अप्ट आप्टे केऊं एस्ट्रेलिया गेंट बहुती आपकी आए सब्सकर तैंड उनियान विए этव ना axesी के लिव उनौ बीव क्वी है builder बना सक्या के प्रियो डिइव एडिज़नों बंडित चाहेगी यह डिन सेंचने देशियों बिनके केंदे किस आर्टिकल दे अंडर पंचाइट्स नू सविधानिक रूप मिलिया जग कॉंस्टिटूशनल स्टेटस मिलिया सबनू पता होना चाहिए कि पंचाइट्स दी सब्तो पहला गल किस आर्टिकल दे अंडर किती गई है पंचाहित सा मतलब किये सब तो पहला एदा मतलब है जी लोकल गर्मेंट तेसी गल सब तो पहला किस आर्टिकल दे अंडर किती गहिए आर्टिकल 40 दे अंडर जो गल कर दा किसी DPSPC इस तो बाद अगर गल किती जावे तक विदानिक स्टेटस सी हमेशा गल कर देया कि 73rd अमेंडमेंट दे नाल 1992 दे वहिच इस आर्टिकल दे अंडर स्टीवल एलेवन्थ दे अंडर सदे पंचाहित नू की मिल्या है और चांटी देभेच your constitutional status नहीं मिलया आर्टीकल है जी अप्षन बी 243 फाय का ग्टी चाहित्स नोओ स्टेथ师ेव को फाय क्टी हर्थ आर्टिकल दे अंडर की दिती जांदी है, डेफिनेशन दिती जांदी है, पंचायट्स दी, इनननों के सब डवाइड किता गया है, 243 आर्टिकल ए तो लेके ओ तक, ठीक है जी, आर्टिकल ए दे विच असेंबली है, आर्टिकल बी दे विच बेल्ट करना किसरी के दिना बेल किती जांदी है, C, आर्टिकल C दे वेच, 243 C क्लास दे अंडर दसे आ हुए है, के सड़ी पंचायट्स दा डांचा कि मेदा होएगा, ठीक है, कि दे विच दसे आ हुए है, कि किना किना नों डेजर्वेशन मिलेगी, डेजर्वेशन के नों किनों से एस्टेस, विमेंस नो मिलेगी ठीजी दे विच्की दिता हुए यह किन्य साल दे ली होएगे 5 साल दे ले निए तो दे कोई भी हम दी आंडगे कि दिता हो एक केड़ा किना बेसी से इस्ते डिस क्वालिफाइड किता है जांदा है जेड़ा बंदा पंचायत दा मैंपर नहीं बन सकता तो इसे त्री एक सविधानिक स्टेटस मिलिया अगर पुछया जावे मियूंसिपैलेटी दी गल किती जावे था मियूंसिपैलेटी नू 74th amendment देनाल की मिलिया सी स्टेटस मिलिया सी ते पहली पंचायत इंडिया दे विच किते बनी सी ए तुसी में नू कमेंट बॉक्स से दस होगे नेक्स्ट क्वेशन है जी सदा कि इन विच वन अफ दॉफ फॉलिंग इस नौट करेक्टली मैच तो नू मैच अफ कॉलम दिते हुए ने निच्छे ते आ सब्सक्राइब कर देख रहे हैं गल किती गई आर्टिकल थर्टीनाइन ए फॉर्टी फॉर्टी एक ती मिन्हों सब इस चीज़ सबनू पता है कि आर्टिकल वार्न तो लेके फॉर तक की दिविच्छ जी यूनियन एंड टेरिटरिस दिगल कर दे आर्टिकल पांच तो ग् सब्सक्राइब कर दे आर्टिकल फिफ्टीवन ए दी तो विच हुनिये गलफ फंडामेंटल ड्यूटी थी ठीक है हुड़े है जीड़े लाइक कर रहे ने किसे अंडर लाइक कर देने DPSP से विच हुन देखांगे सारे दे सारे ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल सित्ते गए इक्वल जस्टिसेंद फ्री एड दी गल अंडर आर्टिकल थर्टी नाइन ए ही किती हुई है आर्टिकल फॉर्टी दे विच मैं अल्रेडी पिच्छे दा से चुकतां किसे ऑर्गनाइजेशन ऑफ पंचाइट्स फूवाज फादर ओफ लोकल गर्मेंट फादर ओफ लोकल वर्षी लेकर आया सी जिसने वन कुलरेक्टर नोर रपील किता सी नेक्स्ट एकिटिकल फॉर्टी फॉर इस वार यूनिवर्सल सिवल कोट बिल्कुल सही है ईकिन आर्टिकल फॉर्टी एट फॉरर सेपरेशन अफ यूडिश्य एड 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 एक्जेक्टिव अंदर कीई है तुसी मेननू कमेंड बख से विछ दस्तोंगे कि आर्टिकल 48 दे अंदर की है 45 आर्टिकल की दस दे ए ए ए गल करते है जीरो तो लेके 6 साल दे बच्चान दी एजुकेशन दी गल करते है इस तो इलावा 45 आर्टिकल दे विछ जो जो मौडिफिकेशन दे एड क को दे वेच है तो आर्टिकल की दे लाए करते हैं वेच सिद्ध पुच्छा सकते हम और मैच कॉल दे लिए है सब पहले लिस्ट दे विछ नेम दे गए ने ती दूसरी लिस्ट दे बच आर्टिकल कीष धित गई है तो फाश्य सिधाता की соврем आठिग है मैचित आ हम थर पते amis के KAG कौन हंदा है? KAG is the Auditing Officer of India. जो इंडिया दी सारिया financial reports नो center ते state दोना ही. चीक है जी? Center ते state दोना दी जो financial reports है, उनना नो कौन audit कर दा है? साथा KAG, controller, auditor जनल कर दे ता किस article दी अंदर हंदा है? Article 148 दी अंदर. ठीक है जी? तो ए दे नल मैच होएगा, अप्शन थर्ड, तो ए भी पता होएगा कि कैग दी उमर किन्नी होँदी है, रेटार्मेंट दी 65 होँदी है, इसनों पॉइंट कौन कर दे है, प्रेजिडेंट कर दे है, बट इसनों रिमूब करन दा कंसेप्ट है, सेम एस सुप्रीम पोर्ट दे दे अडर किती जांदी है, ता क्लास नमबर, स्वरी, सेकिंड क्लास, नेक्स ता है, अडिनिसरेशन अफ ट्रिबिनल्स, इसनी गलत तो दी किती जांदी है, आर्टिकल 323 ए दे अंडर, यूनियन पॉब्लिक सर्विस क्मिशन अडर आटिकल 315, नेक्षो उनियन पॉब्लि सर्वेस कमिशन इसब क्वंस्टरिशनल बाड़ी, एडमिस्टरिटी दे रिबनल्स, इस ऑल्स, इस ता रटिविशन बाड़ी, सू मैच कर दो, एड़ी नयू ओगा जिए, ता नू कित जिख रहा है, एड़ी दे नाल बीके भिख रहा है, एड़ी यून ज़ए तो अड कि ते फिर फूर्थ एन वन, option A is a right answer, ची कहा जी? Option A is a right answer, त्या आंदे नाल कर दे जाना बहुत important concept नहीं, next question है, जाता है इन वर्ष नू स्क्राणालोजिकल ओडर दे विच अरेंज करन ली पुछा जा सकते है, जा पुछा जा सकते है, केडा शब्द है, चेडा सदे सविधा प socialist है जी, बिल्कुल सही है, secular, secular ता सार नू पता है, socialist ते secular, साधे प्रेंबल दे विच चुछ, 42nd amendment, 1976 दे ना लेना नू एड कीता गया सी, sovereign ता पहला ही एड सी, ते public welfare is not belonging to our preamble, सब नू पता हुएगा कि सब तो पहला word है जी, साधा sovereign, ता सदा socialist, तीसरा सदा secular, ता Republican, ता फेर देमोकराटी, ता लास्ट वन इस अरेपलीक, इनननू chronological order ते विच भी arrange करन दे ली, पुछ्या जा सकजा है. नेक्स्ट क्वेशन है, कि इन विच अफ द फॉलिंग केसी, सुप्रीम कोर्ट रिगार्ड दे प्रियंबल अस आ पार्ट अफ द बेसिक structure of India, कि इन दे केड़ा हो साड़ी constitution दा case सी, जिड़ा सब्तोल जादा benches case सी, तेरा benches case सी, 1973 दे विच हो केस होया सी, जिसने विच बेसिक structure of constitution दे गल किती गई सी, ते ए भी कहा गया सी, कि जो साड़ा प्रियंबल है, वो की है, साड़ा integral part of साड़ी constitution दे, ते उसनों अमेंड भी किता जा सकते है, ए गल किती है, जी option दी, केशवननन्दा भारती case दे विच एक कदू आया सी, 1973 सब को लंबा बैंचिस case बनिया सी, केशवननन्दा भारती case, next question दे, next question है, सदा, यंडिएंन कॉने कॉंसिटिएशन की बेन ए, रिचार Infinite Number विचिए घंड आप्लेक्सिबल है नितर रिच इस तरीके दिया प्रवेशन नो बहुत एजली की किता जा सकते है, सिंपल मजॉरीटी देराल अमेंड किता जा सकते है, तो सद्धा की है, जो सद्धा सविधान है, वो पार्शली रिचर्ट एंड पार्शली की है, फ्लेक्सिबल है, तो इस वीडियो देली एरना ही, मिल देया, नेक्स वीडियो देली, थैंक्यू सो मच, मिल देया, नेक्स वीडियो देली,